दोस्तों रिलीज वाले दिन ही अगर आप नई नई मूवी को अपने फ़ोन के अंदर देखना चाहते हैं, सेव करना चाहते हैं, डाउनलोड करना चाहते हैं, तो ये वीडियो स्पेशली आपके लिए है। यहाँ पर दोस्तों आप लाइव प्रूफ देख सकते हैं, जो भी मतलब कि अलग अलग 2024 की मूवीज रिलीज हुई है वो सब दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है इस ऐप के अंदर। एक क्लिक में दोस्तों आप ये मूवी को देख सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं अपने फ़ोन के अंदर। बिना इंटरनेट के भी दोस्तों आप इसे जो है देख पाएंगे डाउनलोड करने के बाद। यहाँ पर दोस्तों आप देख लीजिए जितनी भी नई नई मूवी रिलीज होती है वो सब दोस्तों आपको इस ऐप के अंदर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप खुद देख लीजिए 2024 की सभी की सभी मूवी आपको हिंदी और अलग अलग जो लैंग्वेज है उसमें भी दोस्तों मूवी देखने को मिल जाता है, ठीक है। यहाँ पर बॉलीवुड से लेकर हॉलीवुड तक, यहाँ तक कि टॉलीवुड की जो मूवीज है वो सब दोस्तों आपको मिल जाएंगी। तो कौन सा ये ऐप है, कैसे आप दोस्तों यहाँ से मूवीज को अपने फोन में सेव करेंगे, देखेंगे, सब कुछ चलिए इस वीडियो के अंदर मैं आपको बता देता हूँ। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर करना मत भूलना। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर लाइव प्रूफ दिखा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों आप देख लीजिए, यहाँ पर जो मूवीज है ये सब दोस्तों यहाँ पर लेटेस्ट वाली है। ये 2024 की मूवी है, ये 2024 की मूवी है। यहाँ पर आप देख लीजिए ये और ये भी जो है 2024 की मूवी है, ये भी 2024 की, ये भी, ये भी, ठीक है। यहाँ पर आप देख लीजिए मतलब कि ज़्यादातर जो मूवीज़ है ना दोस्तों वो 2024 की रिलीज़ हुई है और रिलीज़ वाले दिन ही दोस्तों आप यहाँ पर ये जो मूवीज़ है ये यहाँ पर ऐड हो जाती है। रिलीज़ वाले दिन ही दोस्तों आप इन मूवी को देख सकते हैं अपने फ़ोन के अंदर, या फिर चाहिए तो सेव कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो कैसे करना है, ये कौन सा ऐप है, इसका पूरा प्रोसेस क्या है, चलिए मैं आप जो आपको जो है पूरा प्रोसेस लाइव दिखा देता हूँ। तो इसके लिए दोस्तों आपको करना क्या होगा, अपने मोबाइल के अंदर ये जो गूगल प्ले स्टोर है ना, इसे आपको ओपन करना होगा, ठीक है। गूगल प्ले स्टोर ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऐप को अपने मोबाइल के अंदर डाउनलोड करना पड़ेगा। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको एक नहीं बल्कि दो ऐप के बारे में बताऊंगा, जहां पर दोस्तों बिल्कुल फ्री में जो मूवीज है उससे आप देख सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो दोनों ही ऐप के बारे में आप वीडियो को देख कर जाना, ये नहीं कि पहला ऐप देख लो उसके बाद फटाक से चला जाओ, दूसरा ऐप भी दोस्तों आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है। तो दोनों ऐप का जो वीडियो है वो देख कर जाना। तो यहाँ पर आने के बाद सर्च का बटन दिया, इस पर आप क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको क्या सर्च करना है ध्यान से देख लीजिए। यहाँ पर दोस्तों आपको लिखना है जस्ट वॉच, ठीक है। इस प्रकार से आप यहाँ पर टाइप करके सर्च कर देंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर एक ऐप आ जाता है जस्ट वॉच, आप यहाँ पर देख लीजिए। इसे दोस्तों आपको अपने मोबाइल के अंदर डाउनलोड करना है। उसके बाद दोस्तों आपको इसे ओपन कर लेना है, ठीक है। रिलीज वाले दिन ही दोस्तों यहाँ पर मूवीज वगैरह आ जाता है। ये सब दोस्तों आप चाहिए तो यहाँ पर साइन इन कर सकते हैं। यहाँ पर इसे आप डन कर दीजिए, ठीक है। यहाँ पर उसके बाद जो है पॉपुलर के ऊपर आप क्लिक कर दीजिए। जैसे आप पॉपुलर के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पर दोस्तों आप देख लीजिए जो लेटेस्ट जो मूवीज़ है वो सब दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। रिलीज वाले दिन ही दोस्तों आप यहाँ पर जो मूवीज़ है उसे आप देख सकते हैं, ठीक है। जिसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो भी मूवी आपको पसंद आता है, जैसे ये पसंद आए इस पर आप क्लिक करेंगे। अब ये मूवी दोस्तों कहाँ पर स्ट्रीम हो रहा है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। बस इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते दोस्तों यहाँ पर प्ले के ऊपर आप क्लिक करेंगे, जो मूवी है वो यहाँ पर प्ले हो जाएगा। थोड़ा सा छोटा मोटा एड वगैरह आएगा, ठीक है। तो इसे दोस्तों आपको यहाँ पर क्लोज करना पड़ेगा। थोड़ा सा वेट करेंगे। आप यहाँ पर देख लीजिए जो मूवी है ये दो घंटे का है करीब करीब यहाँ पर शुरू हो चुका है, ठीक है। इसी तरीके से दोस्तों आप यहाँ पर मूवी देख सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं, समझ गए। तो ये पहला ऐप हो गया। अब मैं आपको दूसरे ऐप के बारे में बता देता हूँ, ठीक है। दोस्तों जो दूसरा ऐप है इसके लिए आपको क्या करना है, अपने मोबाइल में वापस से गूगल प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है हॉटस्टार, ठीक है, इस प्रकार से, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको हॉटस्टार का ये ऐप देखने को मिलेगा, तो इसे अपने मोबाइल के अंदर डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आप इसे ओपन करेंगे। ओपन करने पर दोस्तों आपको फर्स्ट टाइम इसमें अपना मोबाइल नंबर डालकर लॉगिन वगैरह कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पर कट कर देंगे। कट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे जो लेटेस्ट लेटेस्ट मूवीज़ है वो सब आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, एक क्लिक में दोस्तों आप इन मूवी को देख सकते हैं और साथ ही साथ डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख लीजिए, यहाँ पर आपको मूवी के साथ साथ और भी जो वेब सीरीज़ है और काफ़ी सारी चीज़ें हैं वो देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर आप मूवीज़ के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों सिर्फ आपको मूवीज़ देखने को मिलेगा, ठीक है। आप यहाँ पर देख लीजिए जितने भी लेटेस्ट लेटेस्ट मूवीज़ हैं वो सब आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अब कोई भी मूवी दोस्तों आप यहाँ पर चाहिए तो उन्हें वॉच कर सकते हैं। जैसे कि एक एग्जाम्पल के लिए दोस्तों हम यहाँ पर ये वाला मूवी, ये वाला, ठीक है, हम यहाँ पर वॉच के ऊपर क्लिक करते हैं और आप देख लीजिए एक, एक छोटा सा ऐड आता है, तो इसे आपको क्लोज करना है। थोड़ा सा वेट करेंगे तो ये ऐड खत्म हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आप देख लीजिए अब ये मूवी जो है यहाँ पर शुरू हो गया है। हम इसे अलग-अलग लैंग्वेज में देख सकते हैं, अपने मोबाइल के अंदर डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। डाउनलोड करने के बाद दोस्तों आप चाहिए तो यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन दिया है, इस पर क्लिक करके अपना जो भी मूवीज़ है उसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, समझ गए। तो ये दो ऐप है दोस्तों जिससे आसानी से आप कोई भी मूवी को देख सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। सब कुछ मैंने आपको क्लियर कर दिया। वीडियो पसंद आया हो दोस्तों तो लाइक और शेयर करना।